कि नाइन्थ क्लास एक्सरसाइज 1.3 कुछ नुम्बर वन राइट द फॉलोविंग इन डेसिमल फॉर एंड से वाट काइंड ऑफ डेसिमल एक्सपेंशन इच है हमको यह फ्रेक्शनल फॉर्म में दिया गया है इसको हमको डेसिमल फॉर्म में लिखना है और बताना है उसका अर दस्तुर क्या है तो कुसे मर 시간 में देखेंगे और आ ठोपले हम समझाद लेते हैं जिसको डिवाइड करें मा न लोग हम एक बटे दो को हम डिवाड़ करते हैं दो से तो एक और इधर दो तो हम देखेंगे कि दसमूल लगाएंगे और इधर जीरो ले लेंगे तो दो पंचे दस यह हमारा कट गया इसके आगे नहीं बच रहा है तो यह तो हमारा क्या हो जाएगा सांथ हो जाएगा, सांथ हो जाएगा मतलब इसके आगे नहीं जा रहा है यह हमारा यहीं पर गया लेकिन अगर हमारा एक बढ़ता चला जाता है इसके आगे और भी आ जाता है और उख खुटम नहीं होता है तो उसको हम रिक्वेरिंग और नान टर्मिनेशन हम कहेंगे जो की असांत रहता है अनावर्ती रहता है आवर्ती रहता है सोरी तो देखेंगे हम तो सबस्पले कुस्ष्ण है इसको डिवाइड कर लेते हैं तो इसमें जाएगा नहीं कम है चीरो पॉइंट ले लेंगे हम और इधर हम एक जीरो बढ़ा लेंगे तो तो इसको माइनस करेंगे तो जीरो और इधर 60 आ जाएगा तो यह हो जाएगा 60 60 में 100 से डिवाइड नहीं होगा तो एक जीरो इधर हम क्या करेंगे और बढ़ा लेंगे क्योंकि पॉइंट तो ही इधर एक जीरो बढ़ा लेंगे अब 100 से डिवाड़ करेंगे 600 को 6 टाइम जाएगा और हमारा ये क्या हो जाएगा 600 और ये हमारा कट जाएगा इसके आगे ये बढ़ता नहीं गया यहीं पर रुख गया तो इसको हम टर्मिनेटिंग बोलेंगे तो इधर लिख लेंगे जीरो पॉइंट थीरी शीक्स टर्मिनेटिंग डेसिमल इसको हम सांत बोलते हैं सांत भी लिख सकते हैं इसको एक और बताते हैं तो पहले हम डिवाड कर लेते हैं वह में किस से डिवाड करना है एलेवन से तो हम डिवाइड करते हैं तो 1 में 11 से डिवाइड होगा नहीं तो हम 0.0 ले लेकि लिए अब इधर हम एक 0 बढ़ा लेते हैं तो अभी हम जानते हैं कि एक दसमलों से हम कई 0 ले सकते हैं लेकिन जब हमें एक इस्टेप को डिवाइड कर रहे हों तो हम उसमें सिर्फ एक दसमलों से एक ही 0 ले सकते हैं दूसरा 0 लेने के लिए हमको एधर एक 0 बढ़ाना पड़ता है तो 10 जो है कम है 11 से इधर एक 0 बढ़ा लेंगे अब इधर एक 0 ले लेंगे अब 11 का डिवाइड 12 पढ़ेंगे अगर तो 99 जाता है 11 9 जा 99 और इधर हमारा 1 बचता है माइनस करने पर फिर बना गया तो पॉइंट तो है तक 0 तो हम ले सकते हैं लेकिन हम दूसरा 0 लेने के लिए एक 0 बढ़ाएंगे इधर और इधर हम 0 लिखलेंगे तो फिर 9 टाइम जाएगा 11 9 जा 99 तो इधर हम फिर ऐसे आ जाएगा फिर ले लेंगे ऐसे हम मतलब लेते जाएंगे तो हमारा यह बढ़ता जाएगा वही बार बार आएगा यह कभी खतम नहीं होगा तो इसमें हम देख रहे हैं कि 0 9 0 9 0 9 और यह हमारा 0 9 इसे से आता जा रहा है इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं कि 0.09 यही 0909 बार बार आ रहा है तो हम इसको हम इसको इसे लिख दखते हैं तो यह हमारा क्या हो जाएगा है कि रिक्वेरिंग कि अ एंड कि नॉन कि टर्मिनेटिंग कि इस तरह इसको हम लिख देंगे कि डिवाइड गरेंगे कि अगर वह बढ़ता ही चला जा रहा है डिवाइड पूरी तरह से नहीं हो रहा है तो लिखेंगे हम रिक्वेरिंग एंड नॉन टर्मिनेटिंग कि अगर डिवाइड हो जा रहा है नीचे कुछ नहीं बच रहा है तो हम उसको टर्मिनेटिंग इसको टर्मिनेटिंगे कि नेक्स्ट कुश्चन देखते हैं यू नो देट वन इपान सेवन इकल जीरो पॉइंट वन तो वन फोर एट फाइब सेवन और यह अनन्द हो है मतलब कटे गार नहीं यही बार-बार रिपीट होता जाएगा इसलिए इसको लाइन एक खीज दिया गया है कैन यू प्रेडिक्ट वाड़ डेसिमल एक्सपेंशन ओफ टू एपान सेवन थी एपान सेवन फाइपान सेवन फाइपान सेवन शिक्स एपान सेवन और विदाउट एक्चुली डूइंग दर लॉंग डिवीजन हमको बताना है कि इसका जो है दसमलों विस्तार क्या होगा कि बिना कि लॉंग डिवीजन भाग दिये हुए बिना लंबा भाग किये हुए उनको डारेक्ट इसका जो है इस तरह हमको लिखना है तो यह बहुत इजी है हम देख लेते हैं कि सबसे पहले हम कि तूपान सेवन करेंगे तो जितना दिया गया उपर उतने इसका हम उसको इजाएगा हमारा तो हम देखेंगे कि तो थो महारा वही है इक एक को इन्टु है वहने पांट इनका बैलू कितना है जीरो पॉइंट इतना इसको हम इधर क्या करेंगे लिख लेंगे जीरो पॉइंट वन फॉर टू एट फाइब सेवन और इसको हम इसे लाइन खीच भी स बचा कितना वन फाइब टेन वन एलेवन और एट टुजा 1617 बचा वन तू टू टू जा फोर वन फाइब फोर टू जा एट टू बढ़ टू ऑर पॉइंट लगा लेंगे तो जीरो जा जीरो और हमारा लाइन है इसको होपर इसे खीश देंगे तो अगर हम देखेंगे टू का अगर हम डिवाइड करते हैं से टू को तो हम क्या पाएंगे कि जो दसमलोग परसार आएगा उसका वो यही आएगा इसके बाद फिर से वही नंबर रिपीट होता जाएगा इस तरह करके बिना लॉंग डिविजन की हुए हम इस तरह कर सकते हैं क्या करना है सबसे पहल लाएंगे थिरी इंटू अब इसका वन अपान सेवन की वैलू है ही इसको ऐसे रिख देंगे 142857 और इक्वल करके हम इसको मल्टिप्लाइब करके लिग डालेंगे मुल्टिप्लाइब करके इसका हम एंसर कर लेंगे 175824.0 यह हमारा ऐसे आता जाएगा आगे का बाकी जो बचा हुआ है सब इसको खुटते कर लें कुस्टन नमर 3 देखेंगे एक्स्प्रेस दा फॉलोविंग इन फॉर्म पी अपान क्यू वेर पी और क्यू आर इंटिगर्स एंड क्यू आर नॉट इक्वल जीरो हमको जो कुस्टन दिया गया है उसको हमको पी अपान क्यू की रूप में लिखना है नीचे जो है जीरो न दाबर नहीं होना चाहिए तो इसको इसको हम दो मेठेट से कर सकते हैं तो एक सिंपल मेठेट में आपको बताता हूं बहुत है तो परें सिक्स लिखेंगे इसे शिक्स अब हम चेक करेंगे कि कि कितने संख्या के उपर जो है यह लाइन खीची गई है एक संख्या के ऊपर इसको इसको कट कर देते हैं थी तूजा शीक्स अब यह हमारा एंसर हो जाएगा यह चेक करते हैं जितनी संख्या को पर लाइन खीची गई है उतना नहीं हम नीचे लिखते हैं अभी हम इसको विस्तार में बताएंगे तो देखते हैं तो हमको दिया गया है जीरो सिक्स बार तो क्या करेंगे एक्स का एक्वल मानेंगे जीरो पॉइंट सिक्स इतना अब हम इसको मिस्तार भी लिख सकते हैं एक्स एक्वल जीरो पॉइंट सिक्स एक्स क्योंकि यही बार बार रिपीट होने वाला है सिक्स तो इसको मिस्तार भी लिख सकते हैं यह मारा अन 10 से मुल्टिप्लाइ कर देते हैं एक्वेशन वन में लिख लेते हैं मुल्टिप्लाइए एक्वेशन मुल्टिप्लाइंग एक्वेशन 1 by 10 इसमें जो है हम 10 से मुल्टिप्लाइए कर देंगे और हमारे जब इसमें मुल्टिप्लाइएंगे तो 6.666 ऐसे हम लिख लेंगे अभी हम देखेंगे कि 10 x equal 6 plus 0.66666 लिख सकते हैं क्योंकि हम इसको plus करेंगे फिर वही आ जाएगा तो हम जब आप देखेंगे कि क्या होगा कि 10 x तो है ही equal और 6 भी हमारा वही है plus इसकी value कितनी है इसकी वाङ्व लिखे हैं यहां पर किता ही हैं इसकी वाइल्यू इतने की तो ह्मारा क्या है यहां पर निजलाख लेंगे अभी यह हमारा कि धर आजएगा तो 10x minus x equal 6 यह हमारा इधर आगा तो minus हो जाएगा तो 9x हो जाएगा इधर और हमारा इधर 6 है तो x बराबर 6 upon 9 हो जाएगा अब इसको हम इधर लिख लिएते हैं तो x की बाइलू की आजएगा फिर स्कूर्ड हम कट कर लेंगे 3 2 जा 6, 3 3 जा 9 तो हमारा क्या आगया 2 upon 3 यह हमारा answer यह P है यह Q है इसको हम यह की गूरूप में लिख लिए है वही answer आया है देखिए जो हम बताये थे भी आगे नेक्स देखेंगे इसको भी हम साट फॉर्ड में पहले बता जाते हैं आपको क्या करना है कि 40 से उन तो लिखना ही है ठीक है अब यह जो आगे है जिसके उपर लाइन नहीं है इसको हम इसमें से माइनस कर देंगे इसमें पूरी संख्य में से और नीचे हम अब क्या करेंगे 9 लेंगे कितना 0 लेंगे उसको देख रहते हैं एक संख्य के उपर 9 लाइन खीजी गई उपर तो एक नाइन ले लेंगे और बाकि जो बच गए आगे लिए उसके लिए हम क्या लेंगे इधर 0 ले लेंगे अब यह माइनस करेंगे तो 43 इपान 90 होता है इधर कर लेते हैं और इधर हम इसको यह हमारा एंसर हो जाता है यह हमारा क्टे का नहीं है यह हमारा एंसर हो जाता है अब ही हम आगे देखेंगे next method जो हमारा main है जो हमको करना है exam में जासर पहले हम ले लेते हैं यक्स इक्वल 0.47 और हमको पता है कि जो एस 7 है बार बार हमको repeat होगा तो इसको में इस तरह लिख सकते हैं 0.477777 इस तरह हम लिख सकते हैं इसको क्योंकि यह हमारा 7 उपर लाइंगी चीज़ मतलब यह बार बार आएगा इसको हम equation 1 मान लेते हैं अभी हम समीकरण 1 में जो है 10 से गुड़ा कर लेते हैं जो समीकरण 1 में 10 से गुड़ा करेंगे तो हमारा जाएगा 10 एक्स इक्वल यह हमारा 4 आगे आजाएगा और 7777 यह हमारा इसे आजाएगा अभी हमारा समीकरण 2 मान लेते हैं इसको यह आजाए जो अभी हम क्या करेंगे समीकरण 2 में समीकरण 2 में हम क्योंकि हमको जो है यह इस तरह करना है कि जिससे की हमारा क्या हो कि फोर माइनस हो जाए जिससे उसमें हम उसमें को निकाल सकें तो हम जो इसमें फिर से लिखेंगे मल्टिप्लाइंग एक्वेशन टू बाई 1510 इक्वेशन वन को उधर मीश्क को लिख सबता है इसे और 10 से म्लटिप्लाइ करेंगे तो हमारा 100 x हो जाएगा कि एक्वाल के मख्टी सेवन हो जाएगा इसए बागर पिर आ जाएगा पिर मारा यह cents excuse सेवन सेवन ऐसे आ जाएगा कि अभी हम क्या करेंगे माइनस कर देंगे इस तरह लिख लेंगे कि हंड्रेड एक्स इकल फोटी थ्री पलस इधर हमारा फोटी थ्री पलस फोटी सेवन हो जाता है कि अभी हम देखते हैं कि हंड्रेड एक्स इकल फोटी थ्री माइनस फोटी थ्री प्लस और यह हमारा यह जो हमारा है यहां पर टेन एक्स हो जाएगा अभी हम इसको इधर लेख आएंगे तो हन्ड्रेड हए जया प्लस मेंद़ा है तो माइनस इस-, इकल 40 फोटी थ्री अब SagS, इसमिकल फोटी थ्री एक्स ने पान माइनटी प्लस वहते की थ्री उक्षेघें इसक्ल्सिक, इसम्प्टी थ्री एपान ईएंथिके यह तो यह एंसर आया है जो भी हम यहां पर किये थे लिए निक्स्ट देखेंगे कि इसको सौर्ट फॉर्म में कर लेते हैं तो लिखेंगे वन अभी तीन अग के ऊपर जो है क्या की लाइन की चीची गई तो हम कितने करें जिरू कितना बार ना लिखेंगे तीन बार यहीं हमारा एंसर आप जायगा क्योंकि यह इसको मरत है नहीं लेकिन हम इसको सब्सक्राइक करेंगे तो यह से इभॉइंट 001 ले लेंगे और हमको पता है कि यह 001 क्योंकि तीनों को पर राइन कीचित यही बार बार हमको आने वाला है आगे जब भाग देंगे तो तो इसे 001 001 001 ऐसे इसे हमको मिले गए इसको हम समीकर एक माल लेते हैं यह मारा समीकर एक है अभी हम इसमें क्या करेंगे थाउजन सिर्फियंक की इदर जो है दिए यह को देखिए इदर क्या दिया गया है तीन वरह से दिए गया तो वितलब लेंगे अगया जाए तो मैल्टिप्लाइग अ इक्वेशन तो हमारा क्या आगया जाएगा इधर लिख लेते हैं हंडेड तो सुरी थाउजेंट एक्स इकल वन पॉइंट 001 यह हमारा वण आगे आ जाएगा जोगा लेकिन आगे जीरो लिखने सक कोई मतलब है नहीं फिर 001 ऐसे खरके हम इसको 001 ऐसे लिख सकते हैं अभी हम देखेंगे कि इसे लिख सकते हैं इसको 1000x equal 1 plus 0.001 001 001 इस तरह हम इसको लिख सकते हैं अभी 1000x equal 1 plus इसकी value कितनी है इधर हम देखो किये हैं यक्स इसको यक्स माल लेते हैं और यह हमारा इधर आजाएगा थाउजन्ट एकस माइनस यक्स क्योंकि यह प्लस में था इधर आगा तो माइनस जाएगा इधर 1 अभी 1000 में से 1x माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा 999x equal 1 तो यक्स की value कितनी हो जाएगी वह ने पान 999 यह हमारा पी और की ग्रूप में आ जाएगा यहीं आया है जो भी हम किये थे तो इस तरह भी कर सकते हैं और इस तरह भी कर सकते हैं तो इसी तरह करेंगे क्योंकि यह हमारे कुछन में दिये गया इसे बुक में समझाए गया है यह तो सौट फॉर्म है हम इसको बाद में यूज़ करेंगे आगे से पढ़ेंगे तो नेक्स्ट कुछन देखेंगे इक्सप्रेश 0.9999 इन दा फॉर्म प्यपान क्यों आर यू सर्प्राइब यूर एंसर इसको प्यूर को पर लिखना है क्या आप आसर चेकित है प्रेंसर से तो इसके बारे हम देखेंगे अपने क्लास टीचर अपने क्लास्मेक से पूछना है लेकिन हम इसको करें दिंगे घल्एंदक बात एक-उंक ऊपर जो दिया गया है किस्के बराबर है एक के बराबर है बस यही सर्पाइज करने आला है इसको फाल की sleep है तो यह कीं लिए जिलेंगे 0.9999 और 9 कि इमदे लिए लेंगे इसको मित कर लेते हैं कि मल्टी मिलाई ही कर दो यह कुछ कर दो नाइन पॉइंट नाइन नाइन था कि लिए लेंगे तो हम क्या दिखते हैं कि 10 तो है इसको हम सिरो गुसक्ते हैं 9 प्लस 0.99 और इस तरह हो सकता है अब ही इसकी वल्यू है यहां पर यक्स टेन्यक्स इकल नाइन अपान और नाइन प्लस यक्स यह मार मानस होजाएगा इदहर आएका इधर आकर इधर यह माइनस और इदर हमारा यह 9 तो 9 हो जाएगा 9 x upon 9 और यह हमारा x equal 9 upon 9 9 से 9 कट कर देंगे तो x value कितना जाएगा 1 वही आया जो भी हम आपे किये थे तो surprise करने लगा बात यही है कि जो हमारे यह 0.99 दिया गया है इसकी value क्या यह है 1 इसको round figure में इस तरह लिखते हैं जो हम इस तरह आता है तो इसको मुआ के बढ़ा के हमों 1 कर लेते हैं next है what can the maximum number of digits be in the repeating block of digits in the decimal fix function of 1 upon 17 तो इसमें को देखना है कि 1 upon 17 जो है इसका decimal जो ब्लोग है कितने time बाद यह repeat फिर से होना चालू कर देता है कि तो डिवाइड कर लेंगे आप लोग मैं थोला इसा बता देता हूं कि जितना नीचे दिया गया जितना इस डिवाइड करना उससे एक कम मतलब 17 दिया गया है तो उससे कम कितना हो जाएगा शोला शोले शोला टाइम बाहर जो है उसका जब हैं कि वन पॉइंट वन अपान सेवन इकल जीरो पॉइंट जीरो फाइब डबल एट टू थ्री फाइब टू नाइन फोर वन वन सेवन सेवन सेग्स फोर सेवन यह हमारा रिपीट होता है तो देख लेते हैं एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ आठ नाओ दस ग्यारा ब पार यह आएगा तो हमकर सकते हैं तो दा मैक्सिमम नंबर अव डिजिट अगे डेट और वी इन दा कर देवन सेवन 8रा झाल कर दोजिए बीच अ एब ओ बीच को फिजिस अ टाम ट CRA UP अबップ प्सक्व लृँर हो और दी टीफ-ब कि और वान फान 17 इज कितना है 16 16 टाइम बाद फिर से रिपीट होना चालू हो जाए इसको डियाइड कर लीजिएगा अपने आप से कि नेक्स्ट कुस्टन देखते हैं राइड थ्री नंबर्स हूज डेसिमल एक्सपेंशन और नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिक्वेरिंग ऐसे जोए तीन डेसिमल नंबर एक्सपेंशन लिखना है जो की अनावरती हों जो सांतना हों पड़ते ही चले जाए जब ऐसा कुस्ट सकते हैं तो पहला लिख देते हैं 0.4141 14111 14111 ऐसे जो हम एक्स को आगे बढ़ा सकते हैं आगे हम एक और लिख सकते हैं दो तीन लिखना है तीन लिख देते हैं तो पॉइंट जीरो वन जीरो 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 इसको भी हमारा क्या है इसको करते हैं कोई खत्म नहीं होता है इसकी बेर लिए आज तक कोई बता नहीं पाया है इस तरह इसको भी हम इसको कर सकते हैं नेक्स्ट कुश्चिन है फैन थी डिफ्रेंट इरेस्नल नंबर्स इरेस्नल नंबर फैन्ट करना है between the rational numbers 557 and 99.11 इन दोनों के बीच में हुआको 3 अलग अलग जो है इरेस्नल नंबर ग्याद करना जैसे हम जानते ही हैं कि दो रेस्टल नमबर के बीच में बहुत सारे अनंत इरेस्टल नमबर होते हैं अपरी में संख्या होती है पलीस को डिवाइड कर लेते हैं पांच बेटे साथ को अगर हम डिवाइड करते हैं तो आता है हमारा क्या जीरो दसमलो साथ एक ऐसे यह बढ़ता और भी आएगा यह बढ नहीं भाग देते हैं तो जीरो-दसमलो एक आता है कि यह हमारा बार बार ऐसे अता है तो इसको हम इसके भी में को जानते ही हैं ब्रेंद नमबर होती हैं तो हम लिख लिखे हैं तीन पहला लिखने हैं कि जीरो पॉईंट इसके आगे ही बढ़ता है कि अधायों साथ दो दो साथ दो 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 ऐसे करके हम कम आगे बढ़ा दो दूसरा है में इसके बीच में इंडिक सकते हैं कोई भी शिर पॉर फोर भी लिज्व सकते हैं 733 357333 लिजे लेता है 337333 ऐसे करके हम स्कोरी सकते हैं । थर्ड है और कि परने समस्ट बर 744,. फिर 744 १ पर फोरस، बेंड करके हम सकते हैं लव यह करना है कि हमको तीन अलग अलग जो है इरेशनल नंबर ग्याद करने है करें। अगा अग्नियस्ट कुस्शन। ख्लासिफाई दाप्फॉलोगिंग नंभर ऐस रेशनल लमबर रेशनल और पेसमें यू नंभरद दिए गेंहें हैँ को क्लासिफाई करना है कौन DAY करद दे को देसंल है तो रूट टुनट ट्री एक किसी का रूट है नहीं किसी का स्कॉयर तो हमारा क्या हो जाएगा लिखेंगे रूट 23 23 इस रेशनल नंबर और इसको देखते हैं तो यह 225 जो है यह 15 का स्कॉयर है तो मारा हो जाएगा यह रेशनल नंबर कि रोट 225 क्या है यह रेशनल नंबर है आगे हैं यह यह रिपीट तो हो नहीं रहा है सांथ हो गया है तो मारा क्या है रेशनल नंबर है तो लिखेंगे रेशनल नंबर और यह इसको देखते हैं 478 478 मतलब क्या है यह हमारा जो है यह 478 478 जो है यह रिपीट हो रहा है तो लिखेंगे फॉर सेवन दुपॉइंट 478 478 कि तो रिपार नंबर है कि इसमें दिखेंगे 0.1.011010010000 ऐसे करके आ यह हमारा जो है लेशन कतम हो गया है वीडियो गर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें कोई कुछ न पूछना हो तो कमेंट बास्क में पूछ सकते हैं थैंक्यू